दोस्तों, क्या आपको पता है इंसान का दिमाग कितना पावरफुल होता है और इसका यदि सही इस्तेमाल किया जाए तो क्या चमत्कार हो सकता है? चलिए आइए जानते हैं एक स्टोरी के माध्यम से। दोस्तों नमस्कार, मैं Mukesh Singh, motivational speaker, published author, YouTuber and coach. आज आपको एक स्टोरी सुनाने वाला हूं अमेरिका की, जहां एक कैदी को फांसी की सजा डिक्लेयर की गई। एक पर्टिकुलर डेट को उसकी फांसी की सजा होनी थी। अभी वहां डॉक्टर्स एंड साइंटिस्ट लोगों की एक टीम ने उसके ऊपर एक एक्सपेरिमेंट करना चाहा। और डॉक्टर्स और साइंटिस्ट लोगों की टीम ने वहां के ज्यूडिशरी से एक परमिशन मांगी कि हम इसको फांसी की जगह पर हम इसको कोबरा से डसवा के हम इसको सजा दिलवाना चाहते हैं, हम इसके ऊपर एक प्रैक्टिकल करना चाहते हैं जो मानव कल्याण के लिए एक बहुत बड़ा एक मील का पत्थर साबित हो सकता है। वहां की जो ज्यूडिशरी थी उसने बात मान ली और उन्होंने उसकी सजा में थोड़ा सा फेरबदल कर दिया कि उसी दिन उसी समय पर इसको मौत की सजा तो दी जाएगी, लेकिन फांसी के थ्रू नहीं, इसको कोबरा से डसवाया जाएगा। दोस्तों उसको भी बताया गया कि देखिए जब फांसी की सजा होती है तो गर्दन की हड्डी टूटती है तो बहुत ज्यादा पेन होता है, इसलिए हम चाहते हैं कि आपको ज्यादा पेन ना हो, इसलिए आपको कोबरा से डसवाया जाएगा। अभी वो जो कैदी था दोस्तों वो सहमत हो गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उसको अब चौबीसों घंटे वो कोबरा दिखाई देने लगे। उसको दिखाया गया था कि ये कोबरा है, ये इतने दिन बाद आपको उस दिन डसेगा और आपकी मौत होगी। अभी तो दोस्तों उसके माइंड में सिर्फ हर वक्त एक ही पिक्चर चला करे कि वो कोबरा उसको डस रहा है, वो कोबरा उसको डसेगा, हर वक्त उसके दिमाग में वही पिक्चर चला करे। फाइनली वो दिन आ गया जिस दिन उसको कोबरा से डसवाया जाने वाला था। अभी वो जल्लाद कोबरा लेके आ गया, उसको कोबरा दिखाया गया कि देखो आपको इस कोबरे से अभी डसवाया जाएगा और आपकी मौत हो जाएगी। उस व्यक्ति के सर पर काला कपड़ा डाल दिया गया और कपड़ा डालने के बाद अब वो जल्लाद कोबरा की जगह पर, क्योंकि उसके तो कपड़ा डाल दिया गया तो उसको तो पता नहीं अब क्या हो रहा है, वो जल्लाद ने क्या किया, वो उस कोबरा को लेके साइड में हट गया और वो जो वहां डॉक्टर्स और साइंटिस्ट लोगों की जो टीम थी उन्होंने सिर्फ एक छोटा सा काम किया। उन्होंने एक पिन ली, दो मुंह वाली जो पिन होती है ना जिसे कांटा वगैरह कई बार खींचते हैं, उन्होंने वो पिन ली और पिन लेके उसको इस तरीके से उसके पैर के अंगूठे में हिट किया जैसे मानो कि सांप ने उसको काटा हो। और जैसे उन्होंने उसको हिट किया उसको लगा कि उसे सांप से कटवा दिया गया है। दोस्तों थोड़ी देर में देखा गया कि उसके मुंह में से झाग निकले, वो तड़पा और वो कैदी मर गया। अभी उस कैदी का पोस्टमार्टम किया गया। आपको जान के ताज्जुब होगा कि उस कैदी की पोस्टमार्टम रिपोर्ट में आया कि इस व्यक्ति की मौत सांप के जहर की वजह से हुई है।
अभी आप सोच के देखिए दोस्तों, सांप तो उसके नजदीक भी नहीं लाया गया, फिर ये सांप का जहर आया कहाँ से? दोस्तों सांप का जहर उसके माइंड ने प्रोड्यूस किया, उसके ब्रेन ने प्रोड्यूस कर दिया। यानी उसकी जो इंटेंसिटी थी थॉट्स की, उसकी जो सोचने की जो तीव्रता थी, उसके मन में जो भय बैठ गया था, जो डर बैठ गया था, उस इंटेंसिटी की वजह से उस माइंड ने, उस दिमाग ने उसके बॉडी में सांप का जहर पैदा कर दिया। It is the power of our mind. ये हमारे माइंड की पावर है कि जहाँ कुछ भी नहीं है ये जहर पैदा कर सकता है, ये कुछ भी कर सकता है। तो अब दोस्तों सोच के देखिए कि यदि आपका माइंड जहर पैदा कर सकता है तो क्या लगता है आपका माइंड सक्सेस के लिए रास्ता पैदा नहीं कर सकता? सक्सेस के लिए आपके अंदर वो सारी चीजें पैदा नहीं कर सकता जो आपको सक्सेस दिला सके? ये कुछ भी कर सकता है, बशर्ते आप इसका सही इस्तेमाल करना सीख जाएँ। माइंड इज वेरी पावरफुल, ये बहुत पावरफुल है। आप इससे यदि इसे नेगेटिव कमांड देते हैं तो ये नेगेटिव दस चीजें निकाल के दे देता है। यदि आप इसे पॉजिटिव कमांड देते हैं तो ये पॉजिटिव दस चीजें आपको निकाल के देता है। इसका यूज कैसे करना है, इसका इस्तेमाल आपकी सक्सेस के लिए कैसे करना है, ये डिपेंड आपके ऊपर करता है कि आप इसको पॉजिटिवली हैंडल करते हो अपने माइंड को या आप नेगेटिव हैंडल करते हो। यदि आप अपने इस माइंड को पॉजिटिवली हैंडल करते हो, इसको अच्छे एफर्मेशंस देते हो, इसको अच्छी चीजें समझाते हो, इसके साथ पॉजिटिव बातें करते हो, तो ये आपको पॉजिटिव रिजल्ट, पॉजिटिव इफेक्ट आपको निकाल के देगा। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आज की स्टोरी से आपको समझ में आ गया होगा कि एक इंसान का माइंड कितना पावरफुल होता है और ये क्या-क्या कर सकता है। दोस्तों स्टोरी अच्छी लगी हो तो इसको जरूर लाइक कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आप आए हैं तो इसको जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को हिट कीजिएगा। मुलाकात होगी आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।